वंदे मातरम, जय भारत। भाई राजीव दीक्षित अमर रहे। आज भारत में सत्तर लाख से ज़्यादा हिचकी के रोगी हैं जिनको दिन भर हिचकियाँ आती हैं और हिचकी के लिए अनेकों अंग्रेजी की दवाइयाँ साल साल भर खाते रहते हैं और हिचकी ठीक नहीं होती और जिसको प्राकृतिक तरीके से आसानी से ठीक किया जा सकता है। मैं वीडियो के अंत में आपको हिचकी को घर पे कैसे ठीक करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और इसका प्रैक्टिकल एक एग्जाम्पल है, संतोष जी हैं रिवासा से, जो लगातार सात वर्षों से जिनको हिचकी आती थी और इस बीमारी से बहुत परेशान थी। आज लगभग दो महीने की दवा के बाद इनकी हिचकी बिल्कुल ठीक हो चुकी है। बाकी आप इनसे जानिए इनकी क्या स्थिति है। जी बताएं आप एक बार।
तो ठीक है जी।
अब हिचकी आती है आपको?
नहीं जी।
बिल्कुल हिचकी नहीं आती? पहले सात वर्ष से आ रही थी?
हाँ जी।
जी। तो हिचकी की एक बहुत अच्छी औषधि है, आपको गुरुकुल भी आने की आवश्यकता नहीं है। अगर घर पे भी आप करना चाहें तो लाल फिटकरी जो है उसे तवे पर भूंद लें, पाउडर बना लें और खांड के पतासे के अंदर आप उसे लेंगे। साथ में आप ठंडी प्रवृत्ति की औषधियाँ ज़्यादा लें तो आपकी हिचकी बिल्कुल दूर हो जाएगी। आपको लुटने पिटने की आवश्यकता नहीं है और बड़े बड़े डॉक्टरों को पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। आप घर पे ही अपना इलाज कर सकते हैं। राजीव दीक्षित गुरुकुल की जो मुहिम है उसका मुख्य उद्देश्य है जो 20 लाख से अधिक बच्चे आज रोड पे भीख मांग रहे हैं उन बच्चों को पढ़ाना, उनको अच्छी शिक्षा देना, संस्कार देना। तो आप उस मुहिम से जुड़ सकते हैं। कहीं भी अनाथ बच्चा हो तो आप भेज सकते हैं। साथ में आप ग्राम स्वास्थ्य रक्षक बन सकते हैं, अखंड भारत स्वाभिमान का कार्यकर्ता बन के। ये सभी दवाइयाँ आपको बनानी सिखाई जाएंगी गुरुकुल में, बिल्कुल निःशुल्क। भोजन भी आपको यहीं से फ्री करवाया जाएगा, रहना भी आपका निःशुल्क होगा। बस संकल्प आपसे लिया जाएगा कि जो ज्ञान आप यहाँ से अर्जित करेंगे उसको केवल समाज, राष्ट्र और प्रकृति कल्याण में प्रयोग करेंगे, उसके अतिरिक्त लालच नहीं करेंगे। तो आप सब जुड़ सकते हैं। और आपके सामने प्रैक्टिकली रोगी संतोष जी हैं, रिवासा महेंद्रगढ़ के पास ही गांव है। सात वर्ष से लगातार इनको हिचकी चल रही थी। वंदे मातरम, जय भारत।